Hello guys, welcome back to technical Dipendra YouTube channel. Guys आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गाइस आपका जो एंड्रॉयड फोन है आप उसे कैसे सिक्योर कर सकते हो। तीन मेथड मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा जिसके जरिए आप अपने एंड्रॉयड फोन को सिक्योर कर सकते हो, हैकिंग होने से बचा सकते हो। गाइस अगर आपके एंड्रॉयड फोन में ये सेटिंग जो है ऑन है, आप लोग इसे बार बार अगर नहीं चेक करते हो, नहीं देखते हो तो आपका Android phone hack हो सकता है। अगर आप चाहते हो कि अपने एंड्रॉयड फोन को सिक्योर करना चाहते हो, कि हैकिंग होने से बचाना चाहते हो, तो गाइज आप लोगों को इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है। गाइज आपका एंड्रॉयड फोन, कोई भी एंड्रॉयड फोन होगा, हर एक एंड्रॉयड फोन में ये सेटिंग होता है। सो, आप लोगों को अपने एंड्रॉयड फोन को ये सेटिंग जो मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा, ये सेटिंग आप लोगों को अपने एंड्रॉयड फोन में करना है। तो इसके लिए गाइज मैं जो जो करूंगा वो आप लोगों को फॉलो करना है। मैं जैसे जैसे करूंगा आप लोगों को सेम टू सेम फॉलो करना है गाइज। इसके जरिए आप लोग भी अपने एंड्रॉयड फोन को टोटली हैकिंग होने से सिक्योर कर सकते हैं, हैकिंग होने से बचा सकते हैं गाइज। सो गाइज मैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर अभी तक आपने मेरे इस technical Dipendra यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और गाइज बगल में बेल आइकन का बटन है उससे भी इनेबल कर देना, क्योंकि गाइज मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके एंड्रॉइड फोन में आ जाएगा। अगर गाइज आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हो तो आप लोग मेरे technical Dipendra फेसबुक पेज को भी फॉलो करो, लाइक करो और उससे भी शेयर करो गाइज, क्योंकि और लोगों को भी पता चले कि मैं वहां पे भी गाइज टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, एंड्रॉयड से रिलेटेड, हैकिंग से रिलेटेड वीडियो जिसे मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करता हूं वैसे भी अपने फेसबुक पेज पे भी अपलोड करता हूं। तो गाइज अब ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। तो सबसे पहले हमें अपने एंड्रॉयड के होम स्क्रीन पे जाना होगा। तो guys let's start right now.
Like a Hellcat.
तो गाइज जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मैं अपने एंड्रॉयड के होम स्क्रीन पे आ चुका हूं। अब यहाँ आने के बाद गाइज सबसे पहले हमें सेटिंग में जाना होगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे अपना सेटिंग ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग में आने के बाद गाइज आप लोगों को नीचे जाना है। यहाँ नीचे आने के बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं गूगल, आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो जैसे कि गाइज मैंने यहाँ पे गूगल पे क्लिक किया। गूगल पे क्लिक करने के बाद गाइज आप लोगों को नीचे जाना है।
नीचे आने के बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी का ऑप्शन। तो गाइज आप लोगों को सिक्योरिटी पे क्लिक कर देना। सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड ऑप्शन में गूगल प्ले प्रोटेक्ट, आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे कि गाइज यहाँ पे लिखा है गूगल प्ले प्रोटेक्ट, आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज अभी यहाँ पे हमारा प्ले प्रोटेक्ट ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे आने के बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पे सेटिंग पे जाना है। जैसे कि आप लोग ऊपर सेटिंग देख सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने सेटिंग ओपन किया। अब यहाँ पे आने के बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पे देखना है कि आप लोगों को ये जो दो सेटिंग आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है, ये सेटिंग ऑन है कि नहीं। गाइज आप लोगों को ये जो दोनों सेटिंग है आप लोगों को यहाँ पे दोनों को ऑन रखना है, इसे इसे भी दोनों को ऑन रखना है। उसके बाद बैक करना है। इससे क्या होता है गाइज, अगर आपके एंड्रॉयड फ़ोन में कोई भी वायरस हो तो इसे गूगल प्ले प्रोटेक्ट डिलीट कर देता है गाइज, किसी भी वायरस को ये स्कैन कर देता है। तो गाइज यहाँ आने के बाद आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे स्कैन कर देना है। यहाँ पे स्कैन करने के बाद गाइज ये जो है आपका पूरा एंड्रॉयड फ़ोन का जितना भी एप्लीकेशन है सब एप्लीकेशन को स्कैन करेगा। अगर किसी भी एप्लीकेशन में वायरस पाएगा तो गाइज ये आप लोगों को यहाँ पे शो कर देगा। तो गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अभी ये स्कैनिंग हो रहा है। अगर यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन में, यहाँ पे जैसे देख सकते हैं किसी भी एप्लीकेशन में अगर कोई भी वायरस होता तो यहाँ पे शो कर देता, लेकिन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नो प्रॉब्लम फाउंड। आप लोग जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं नो प्रॉब्लम फाउंड। तो गाइज आप लोगों को ये सेटिंग ध्यान देना है। तो अब हम गाइज यहाँ से बैक कर देते हैं। बैक करने के बाद गाइज हम फिर से यहाँ पे गूगल पे जाते हैं। गूगल पे आने के बाद गाइज हमें नीचे जाना है। यहाँ पे नीचे आने के बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं डिवाइस कनेक्शन। यहाँ पे जैसे कि गाइज आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है डिवाइस कनेक्शन पे। डिवाइस कनेक्शन पे क्लिक करने के बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पे कास्ट मीडिया कंट्रोल आप लोगों को यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सेटिंग आपका ऑन है कि नहीं। इस सेटिंग को गाइज आप लोगों को ऑन करना है। इस सेटिंग को अगर आप ऑन नहीं करोगे तो गाइज अगर जैसे कि आपका जो कोई भी थर्ड पार्टी का एप्लीकेशन होता है, आपका जो स्क्रीन है कोई भी hack करके देख रहा है अपने एंड्रॉयड फ़ोन में, तो गाइज अगर ये सेटिंग ऑफ है तो कोई भी इजीली आपका जो एंड्रॉयड का होम स्क्रीन है कोई भी एप्लीकेशन आपके एंड्रॉयड फ़ोन में रख के वो आपका स्क्रीन देख सकता है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन को शेयर कर सकते हो। अगर ये सेटिंग ऑन है तो गाइज आप लोगों को यहाँ पे परमिशन मांगेगा गूगल प्ले प्रोटेक्ट, आप लोगों को कहेगा कि सबसे पहले आप इस परमिशन को ऑफ करो, उसके बाद मैं अलाउ करता हूँ, आप अपना स्क्रीन शेयर कर सकते हो। तो जैसे कि यहाँ आप लोग देख सकते हो गाइज, तो आप लोगों को क्या करना है गाइज, इसे ऑन करना है, क्योंकि कोई भी अगर आपका जो एंड्रॉयड फ़ोन है उसे अगर आपके स्क्रीन को शेयर करने की कोशिश करेगा तो गाइज वो यहाँ से पहले परमिशन उसे लेना पड़ेगा। तो गाइज ये था दूसरा सेटिंग। अब गाइज हम मैं आप लोगों को तीसरा बताता हूँ। तो गाइज आप लोगों को यहाँ पे सेटिंग पे आ जाना है। सेटिंग पे आने के बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पे सर्च करना है सिक्योरिटी। आप लोगों को यहाँ पे सिक्योरिटी सर्च करना है गाइज। तो सिक्योरिटी सर्च करने के बाद गाइज आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी अपडेट। जैसे कि यहाँ आप लोग देख सकते हैं गाइज यहाँ पे लिखा है सिक्योरिटी अपडेट। तो आप लोगों को क्या करना है गाइज, यहाँ पे सिक्योरिटी अपडेट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी अपडेट यहाँ कह के लिखा है। यहाँ पे गाइज आप लोगों को अपना जो सिक्योरिटी है उसे अपडेट करना है, क्योंकि गाइज अगर जब तक आप अपने सिक्योरिटी को अपडेट नहीं करोगे तब तक अगर आपके एंड्रॉयड फ़ोन में कोई भी वायरस होगा, जैसे कि वो एडमिन एडमिनिस्ट्रेटर बन के अगर आपके एंड्रॉयड फ़ोन में होगा, तो अगर आप अपने सिक्योरिटी को अपडेट कर देते हो तो वो जो वायरस है वो इस एंड्रॉयड फ़ोन से डिलीट हो जाएगा। तो गाइज इसलिए ये बहुत ज़रूरी है गाइज कि आप लोगों को अपना जो एंड्रॉयड फ़ोन का सिक्योरिटी है उसे अपडेट करना ही बहुत ज़रूरी है गाइज। तो आप लोग इसे ज़रूर करें गाइज।
तो गाइज आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अगर गाइज आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दो और गाइज इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, क्योंकि और लोगों को भी पता चले ये ट्रिक के बारे में और लोगों को और लोग भी जान जाएं कि उनका भी एंड्रॉयड जो एंड्रॉयड फ़ोन है वो हैकिंग होने से बच जाएगा गाइज। तो अगर गाइज आपका कोई भी बेस्ट फ्रेंड हो और कहीं भी सोशल मीडिया पे आप लोग कहीं भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हो। और गाइज ऐसे ही और वीडियो आप लोग ऐसे ही और पावरफुल वीडियो आप, आप लोग देखना चाहते हो तो आप लोग मेरे इस technical Dipendra YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को इनेबल करना ना भूलना गाइज, क्योंकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके एंड्रॉइड फोन में आ जाएगा। तो गाइज बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching my video.